पैंतीस हजार में आई दुल्हन पहली ही रात चकमा दे हुई फरार। शादी के साथ फेरे लेने के बाद जब दुल्हा रात को दुल्हन के पास पहुंचा तो दुल्हन बोली कि उसके पेट में दर्द हो रहा है, जिसके बाद दुल्हा दवाई लेने दुकान पर चला गया, लेकिन उसे क्या पता था कि जब वह लौटेगा तो दुल्हन मिलेगी ही नहीं। दरअसल मनोज सोनी ने दलाल के माध्यम से पैंतीस हजार रुपये में लड़की को खरीद कर लाया और घर के अंदर सात फेरे लिए। पहली रात दुल्हन पेट दर्द का बहाना बनाकर रफू चक्कर हो गई। वहीं दुल्हा अब शर्म के मारे किसी से कुछ कह भी नहीं पा रहा। जानकारी के अनुसार पिता के निधन के उपरांत सभी भाई अपना अपना घर बसाकर अलग हो गए। ऐसे में मनोज भी अपना घर बसाने की चाहत में अपने किसी परिचित की मदद से पैंतीस हजार रुपये में एक लड़की खरीद लाया। चार मई मंगलवार को घर में ही अपने निकटतम लोगों के बीच अग्नि को साक्षी मानकर सात फेरे लिए। पंडित के समक्ष जन्म जन्म का साथ निभाने के लिए सात वचन भी लिए थे। इसके बाद मनोज आनन फानन में घर से निकलकर मोहल्ले की किराना दुकान पर दवा लेने चला गया, लेकिन जब वह लौटकर आया तो अब पत्नी गायब थी। शर्म की वजह से पीड़ित दुल्हा अपने साथ हुई ठगी को की शिकायत किसी से भी नहीं कर पा रहा। हालांकि दुल्हा मनोज सोनी सभी को यही आश्वासन दे रहा है कि उसकी पत्नी कहीं भी नहीं गई, वह लौटकर आएगी।